हेलो एस्पायरेंट्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश के जेल प्रहरी एग्जामिनेशन शुरू हो चुके हैं और इसके दो पेपर हो चुके हैं। यहाँ पर हम जो 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि ये 11 और 12 के शिफ्ट में आए हुए क्वेश्चंस हैं, उनको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये 50 क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आगे के एग्जामिनेशंस में पूछे जाएँगे। तो आपको ध्यान से इन क्वेश्चंस को देखना है, समझना है, एनालिसिस करना है। मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में इस क्वेश्चन के एनालिसिस कराऊँगी। आप भी इस ireena baghel यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बाकी के जो क्वेश्चन हैं उनको हम आगे सॉल्व करेंगे। अभी स्टार्ट करते हैं 11 और 12 दिसंबर को जो एग्जाम हुआ है उसके क्वेश्चंस। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, which gas is used in photosynthesis. प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कौन सी गैस का इस्तेमाल होता है? तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में CO2 गैस पौधे ग्रहण करते हैं और बदले में ऑक्सीजन गैस को निकालते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, who is the chairman of SBI 2020? 2020 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर है दिनेश कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर कथक केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो याद रखिएगा, ये जो क्वेश्चन पूछा गया है जयपुर कथक केंद्र का, ये गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था 1978 में। तो इसका सन पूछा गया था 1978 में जयपुर कथक केंद्र की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, haemophilia is which type of disease. ये, अ, डिजीज से रिलेटेड तो हर एक एग्जाम में क्वेश्चन रहेगा ही। तो जो बैक्टीरिया और वायरस के द्वारा होने वाली बीमारियाँ हैं उन बीमारियों को आप अच्छी तरह से सॉल्व कर लें, सभी को कैटेगराइज करके पढ़ लें। यहाँ पर हीमोफीलिया पूछा गया है। हीमोफीलिया एक इनहेरिटेड डिजीज है, यानी कि आनुवांशिक रोग है। ओके, कैसा रोग है? आनुवांशिक, यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होने वाला रोग। और हीमोफीलिया को शाही, अ, बीमारी या रॉयल डिजीज के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। हो सकता है अगले पेपर में इसी को पूछ ले कि ये बीमारी से क्या होता है, तो याद रखना है कि ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती, यानी कि रक्त का थक्का नहीं जमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 जो पूछा गया था कि भारत और बांग्लादेश के बीच में जो पुल बना हुआ है जो कि भारत और बांग्लादेश को जोड़ता है उसका क्या नाम है? तो याद रखिएगा फेनी। ओके, फेनी ये, अ, पुल है जो कि भारत और बांग्लादेश को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हमेशा बहुत ही ट्रेडिशनल क्वेश्चन है कि जो माचिस होती है उस माचिस में जो उसका सिरा होता है उस पर किसका कोटिंग होती है? तो याद रखना है रेड फास्फोरस, यानी लाल फास्फोरस जो होता है माथे, माचिस में होता है।
नेक्स्ट होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, Bhopal state was formed as a part C state of Indian state. तो क्वेश्चन था कि भोपाल निम्नलिखित में से किस पार्ट में शामिल था? तो पार्ट सी में था भोपाल और विंध्य प्रदेश दोनों ही थे पार्ट सी में, जिन्हें बाद में भारतीय संघ यानी इंडियन यूनियन में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bhopal district was carved out of the erstwhile Sehore district of Bhopal division. ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि भोपाल जो है ये किस सन में आ, भारत जो मध्य प्रदेश है उसमें भोपाल का भी एक अलग जिले के रूप में अस्तित्व में आया? तो इसका राइट आंसर है 1972। राजनांदगांव और भोपाल दो जिले बने थे मध्य प्रदेश में, नए जिले बने थे। पहले भोपाल क्या था, सीहोर डिस्ट्रिक्ट का पार्ट हुआ करता था। और इस पे मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है और ये क्वेश्चन भी हर एक शिफ्ट में पूछे गए हैं, तो आप पीस वाले सेगमेंट को अच्छे से पढ़ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है world longest highway Atal tunnel. हाल ही में ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा का विषय था और टेलीग्राम में मैंने इसके काफ़ी क्वेश्चंस भी आप लोगों के साथ शेयर किए थे। तो अटल टनल जो है, जो कि दुनिया का, विश्व का सबसे लंबा हाईवे है, इसका उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने कब किया था? तारीख पूछी गई थी, तो तारीख है इसके राइट थर्ड अक्टूबर 2020, तीन अक्टूबर 2020 को। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि मंदसौर का जो अभिलेख है उसमें किसका वर्णन किया गया है? तो उसमें जो ऑप्शन थे उसका राइट आंसर था सूर्य के मंदिर का। ये सूर्य मंदिर के अलावा और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है? मंदसौर अभिलेख काफी महत्वपूर्ण है इतिहास की दृष्टि से। ये यशोवर्मन के समय का है अभिलेख मंदसौर, और यहाँ पर लाट देश के रेशम के व्यापारियों ने इसे दसपुर के नाम से कहा है, यानी मंदसौर का जो पुराना नाम है वो दशपुर भी है। ठीक, तो यशोवर्मन से संबंधित अभिलेख कहाँ है? मंदसौर में, और उसमें किसका वर्णन है? सूर्य मंदिर के निर्माण का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि यहाँ पर मध्य प्रदेश में हाल ही में वर्तमान में प्रोटेम स्पीकर कौन है? तो प्रोटेम स्पीकर हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही प्रोटेम स्पीकर ही कहा जाता है, वर्तमान में है रामेश्वर शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से राज्य ने हैप्पीनेस मंत्रालय को स्थापित किया है? तो मध्य प्रदेश में हैप्पीनेस मिनिस्ट्री है, हैप्पीनेस मंत्रालय है। Next question, Statue of Liberty से दो क्वेश्चंस थे घुमा करके, तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है ये किससे संबंधित है? ये है सरदार वल्लभ भाई पटेल से संबंधित। और आपको ये याद रखना है कि ये किसको डिनोट करती है, ये क्योंकि इन्होंने यूनाइट किया था पूरी देशी रियासतों को और एक भारत देश का निर्माण किया था जो एक अखंड भारत के रूप में अपनी गरिमा विश्व में स्थापित करता है और इन्हीं के बर्थडे जो है, इनका जो जन्म दिवस है, जो कि इकतीस अक्टूबर को होता है, जिसे एकता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, तो स्टैचू ऑफ लिबर्टी एकता दिवस से संबंधित है। ये सभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एकता दिवस जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को क्या है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का बर्थडे है और स्टैचू ऑफ लिबर्टी इनसे संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्टिकल 370 अनुच्छेद 370 जो कि जम्मू कश्मीर से संबंधित है, इसे कब हटाया गया? तारीख पूछी गई थी, तो इसका राइट आंसर है 5 अगस्त 2019 को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा गया है, अभी हाल ही का ये क्वेश्चन है, मतलब ये दो तीन दिन पुराना, दस दिन पुराने पेपर से भी करंट अफेयर्स बना रहे हैं। ये क्वेश्चन था कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो कि Indian film festival of Watson है, I I F F B है, तो वॉटसन पुरस्कार जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ये किसे दिया गया है? तो ये लेट ओमपुरी साहब जी को दिया गया। ठीक है, कौन सा? Watson award. Next question है, मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री सड़क योजना किस सन में शुरू की गई थी? तो मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री सड़क योजना सन 2010 में शुरू की गई। काफी बार क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकर दयाल शर्मा जो कि भारत के नवे राष्ट्रपति थे, उनका कार्यकाल क्या था? तो शंकर दयाल शर्मा जो कि मध्य प्रदेश में ही जन्मे, भोपाल में, इनका कार्यकाल जो पूछा गया था ये है 1992 से 1997 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन था सोडियम बाइकार्बोनेट यानी खाने का सोडा, जो खाने का सोडा होता है इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो यहाँ पे N A H C O three इसका जो होता है ये बाइकार्बोनेट ऑफ सोडा कहलाता है, बेकिंग सोडा, खाने का सोडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो पूछा गया कि अशोकनगर जो जिला है ये कब बना था? तो अशोकनगर जिला बना था 2003 में। अगला क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड पूछा गया था कि ग्वालियर में तानसेन की समाधि तो है ही, और उन्हें उस समाधि के अलावा और कौन सी समाधि है? तो आपको याद होना चाहिए ग्वालियर में रानी लक्ष्मीबाई की भी समाधि है और मोहम्मद गौस का मकबरा भी है। यहाँ पे रानी लक्ष्मीबाई की समाधि से संबंधित क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया एक कि मध्य प्रदेश में किस स्थान पर चावल आंदोलन हुआ था? तो इसका आंसर है रीवा में। एक्सप्लेनेशन ये है कि फरवरी 1947 में ये चावल आंदोलन रीवा में हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायिक राजधानी क्या है मध्य प्रदेश की? तो हम सभी जानते हैं कि जो जुडिशरी कैपिटल है, न्यायालयिक, न्यायिक राजधानी है, वो मध्य प्रदेश की जबलपुर है, क्योंकि मध्य प्रदेश के जबलपुर में ही हाई कोर्ट है मध्य प्रदेश का, इसलिए इसे न्यायिक राजधानी के नाम से भी जानते हैं। और एक क्वेश्चन और काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, हो सकता है किसी पेपर में पूछा जाए कि खंडपीठ कहाँ है, तो याद रखना है इंदौर और ग्वालियर में। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जीवन की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो याद रखना है cell is the structure and functional unit of life. जो कोशिका होती है ये जीवन की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होने के साथ साथ सबसे छोटी इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि लाल बाग किस नदी के किनारे है? तो इसका आंसर है खान नदी। और खान नदी कहाँ पर है? ये इंदौर में इसका अस्तित्व खोजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? इसका आंसर है एम अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन था सांची स्तूप से रिलेटेड, और सांची स्तूप मध्य प्रदेश में विश्व विरासत में शामिल एक मॉन्यूमेंट है, तो आपको इससे संबंधित कई क्वेश्चंस आते हैं, याद रखना है। सांची स्तूप किसने बनवाया था? तो अशोक ने बनवाया, ठीक है। कौन से धर्म से संबंधित है? तो ये है बौद्ध धर्म से संबंधित, ओके। इसके अलावा सांची स्तूप जो है ये किस जिले में है? तो ये रायसेन जिले में आता है, साथ में यूनेस्को में भी शामिल है। और मुख्य रूप से याद रखना है कि बौद्ध गौतम बुद्ध के जो शिष्य थे मोगलीपुत्र तिस्सयन, उनकी जो अस्थियां हैं इस बौद्ध सांची स्तूप में रखी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एन एच फोर्टी फोर को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? नेशनल हाईवे जो राष्ट्रीय राजमार्ग 44 था, सॉरी राष्ट्रीय राजमार्ग जो वर्तमान में 44 है, ये पहले नेशनल हाईवे 7 जो कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है, इसके नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन योजना से संबंधित था कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत कितने तक की जो नगद सहायता है वो दी जाती है, तो ये है दस हजार एक साल के लिए, ठीक है। ये वेंडर्स को अवेलेबल कराई जाती है, कोरोना के टाइम पे इसे किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोपाल राष्ट्रीय जल सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो 2020 में फरवरी का टाइम था जब भोपाल में राष्ट्रीय जल सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन था एरण अभिलेख से। जो एरण अभिलेख है इससे रिलेटेड भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, आपको याद रखना है कि पहली बात ये है सागर में, कहाँ है? सागर में है एरण अभिलेख। और सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य जो हैं वो कहाँ मिलते हैं? एरण अभिलेख से। नेक्स्ट क्वेश्चन था गजानन मुक्ति बोध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर है श्योपुर में, ओके। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जबलपुर को मध्य प्रदेश के सांस्कृतिक राजधानी के नाम से जाना जाता है। तो सांस्कृतिक राजधानी मध्य प्रदेश की कौन सी है? जबलपुर है।
नेक्स्ट अभी करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि एशिया गेम चेंजर अवार्ड 2020 किसे दिया गया? तो इसका राइट आंसर है विकास खन्ना को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार जसप्रीत बुमराह को प्रतिष्ठित पॉली उमरीगर अवार्ड से नवाजा गया। ओके, तो ये पॉली उमरीगर अवार्ड किसे दिया गया? जसप्रीत बुमराह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, इंडियन नेवी जो भारतीय नौसेना है उसने कौन सी पीपीई किट का आ, को बनाया था, उसका नाम क्या था? तो उसका नाम है नवरक्षक। ठीक है, नौसेना ने कौन सी पीपीई किट बनाई थी? नवरक्षक। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट, हमेशा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि जो रक्त होता है इसका पीएच क्या होता है? तो ब्लड का पीएच होता है लगभग 5.4। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश की जो पहली कॉटन मिल है यानी कि सूती जो कारखाना है मध्य प्रदेश का पहला, वो कहाँ स्थापित किया गया? इसका राइट आंसर है बुरहानपुर। ये कब स्टैब्लिश किया गया था? 1906 में। ठीक है, और ये लार्जेस्ट हब टेक्सटाइल इंडस्ट्री है मध्य प्रदेश की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संजय गांधी नेशनल पार्क कहाँ है? ये भी पूछा गया। आप सभी नेशनल पार्क को अच्छे से पढ़िए। Sanjay national Gandhi national park Sidhi में है। पहले ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा पार्क हुआ करता था, फर्स्ट रैंक पे था, और इसका कुछ हिस्सा छत्तीसगढ़ के विभाजन के कारण वहाँ चला गया, छत्तीसगढ़ के कोरिया में। तो अभी मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा पार्क तो कान्हा किसली है, और यहाँ पे संजय गांधी नेशनल पार्क किस जिले में है? तो सीधी जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि ग्रह की गति के नियम किसने दिए थे? ग्रह की गति के नियम दिए थे केपलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माटा टीला बांध किस नदी पर है? यह है बेतवा नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, संध्या अग्रवाल किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर है क्रिकेट। ये मध्य प्रदेश की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि करंट अफेयर से है कि हंड्रेड रुपीज़ का जो कॉइन है वो किसकी याद में जारी किया गया? तो पीएम नरेंद्र मोदी ने सौ रुपए का सिक्का हाल ही में जारी किया था विजय राजे सिंधिया की याद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1956, 1960, 1964। क्वेश्चन ऐसा था कि मध्य प्रदेश के बहुत ही जाने माने खिलाड़ी हैं शंकर लक्ष्मण, और शंकर लक्ष्मण ने ओलंपिक में हॉकी के खेल में भारत को स्वर्ण पदक भी दिलाए और भारत का प्रतिनिधित्व भी किया था। तो ये किस खेल से रिलेटेड है? हॉकी से। एक्सप्लेनेशन ध्यान से पढ़ लीजिए, इनसे घुमा फिरा के काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। 1956, 1960 और 1964 में भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर की हैसियत से ओलंपिक में प्रतिनिधित्व किया। इन्होंने दो गोल्ड मेडल, एक सिल्वर मेडल भी जीते और 1966 में शंकर लक्ष्मण की कप्तानी में टीम एशिया कप में विजेता रही। ओके, गोल्ड मेडल जीता था इंडिया ने 1966 में एशिया कप में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवंबर 1920 19 को, सॉरी नवंबर 2019 को 2019 नवंबर में केंद्रीय मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और हरसिमरत कौर बादल ने दिल्ली स्थित गुरु तेग बहादुर खालसा कॉलेज में गुरु नानक देव जी पर तीन पुस्तकों का लोकार्पण किया। तो ये कौन कौन सी पुस्तकें थी? तीनों में से कोई एक नाम पूछ सकता है। एक है गुरु नानक वाणी, दूसरा है नानक वाणी और तीसरी है सखियां गुरु नानक देव, साखियां होगा वो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल संगम फेस्टिवल जो है, बाल संगम महोत्सव, इसका जो ग्यारहवां संस्करण था ये कहाँ पे आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था नई दिल्ली में। नई दिल्ली में है NSD, national school of drama, यहाँ पे आयोजित किया गया। अगला काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेरठ विद्रोह कब हुआ था? 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन किले से संबंधित है, मध्य प्रदेश के सभी महत्वपूर्ण किलों को जरूर देखिएगा। गोहद किला कहाँ है? तो ये है भिंड में। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश ने हाल ही में कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये है पैंसठवां स्थापना दिवस। अगला क्वेश्चन डिजीज से रिलेटेड ही था, जो कि चेचक रोग से संबंधित वायरस वेरियोला है, और किस रोग से संबंधित कौन से वायरस, बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोअल हैं, वो सभी लिस्ट आपको याद करनी है। और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ 50 क्वेश्चंस के सीरीज में कि सतना की वर्तमान मेयर कौन है? तो ममता पांडे जो बीजेपी से संबंधित हैं वो अभी सतना की मेयर हैं। तो ये हमने ओवरऑल जो एनालिसिस किया है 50 क्वेश्चंस का, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूरे आगे की जो भी एग्जामिनेशंस हैं टेन डेज तक, उन सारी एग्जामिनेशन के शिफ्ट में पूछे जाएंगे। आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से एनालाइज कीजिए, रिवाइज कीजिए, जहाँ डाउट वो सभी चीज़ें पूछिए टेलीग्राम में, यूट्यूब कमेंट में, और अच्छे से एग्जाम दीजिए। बेस्ट ऑफ लक। चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.